हेलो दोस्तो स्वागत है फिर से आपका हमारे चैनल पुस्तग्यान में दोस्तो आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास 5 के इंगलिस का वंडर्फुल वेस्ट चैप्टर का हिंदी समरी तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को सुरू करते हैं वंडर्फुल वेस्ट यानि की अदभूत कचड़ा वेस्ट इस नाम से हम सब तो वाकी भी होंगे दोस्तो वेस्ट का तातपर होता है कि वैसे अन्यूजूल थींग जो हमारे यूज में न आता हो यानि कि जिसका यूज हम नहीं करते हो इसी पर ये एक बहुत ही खुपसूरत कहानी है एक बार ट्रावन कोर के महराज ने अपने राज महल में एक भोज का आयोजन किया जब दो पहर का समय होता है बीनर से कुछ समय पहले राजा सोचते हैं कि क्यूना हम थोड़ा सा रसोई घर में जाते हैं और वहां का मुआयना करते हैं कि भोज की जो तैयारी है वो कहां तक पहुँची है या कैसी तैयारी है वो समय ना गवाते हुए रसोईया के पास पहुँचते हैं और देखते हैं कि कुछ सबजी के जो बचे कुछे टुकडे हैं उनको रसोईया ने एक तरफ रखा हुगा था राजा उस रसोईया से पूचते हैं कि ये क्या रखा हुआ है रसोईया बताता है उन्हें कि ये सबजी के जो पिल्स है छिलके हैं उन सभी को काट कर यहां पे रखा गया है तो फिर राजा उनसे पूछते हैं कि क्या इसका कोई काम निकाला जा सकता है या इस जो waste है इसको फेकने के बज़ाए कोई इससे useful things बनाया जा सकता है रसोया ये सुनकर परसान हो जाता है उसे समझ में नहीं आता है कि वो क्या करे राजा उससे कहते हैं कि वो इन टुकड़े को फेके नहीं बलकि इसका यूज करें इसका सदीप्योग करें और किसी काम में इसको लाए रसोया का दिमाग पुरी तिरह से परिसान हो जाता है उसने बहुत सोचा लेकिन वो अब तक किसी निसकर्ष पर नहीं पहुंचता है उससे साफ किया फिर उसने उसको लंबी लंबी पटियों में उसे काट दिया काटने के बाद उसने उसे एक बरतन में डाल दिया और डालने के बाद पकने के लिए आच के उपर उसने रख दिया कुछ समय के बाद उसने उसमें नारियल, हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट और नमक उस पक्ती जो ब्यांजन था सबजी था उसमें डाल दिया कुछ समय के बाद वो उसमें थोड़ा सा दही भी डाल देता है और उसे बड़ा स्वादिस्ट एक ब्यंजन के रूप में बना देता है जब सभी लोग भोजन पे आते हैं तो वो इस नए पकवान को सभी के सामने परोस देता है जब सब कोई इस पकवान को खाते हैं, उन्हें ये पकवान बड़ा ही पसंद आता है, सभी लोग जानना चाहते हैं कि इस पकवान का नाम क्या है, तब रस्वया के दिमाग में चुकी उसने ही इस पकवान को बनाया था और अभी तक उसने इसका नाम नहीं सोचा था, जैसे ह सब लोग पूछते हैं कि वो इस पकवान का नाम बता इस ये जो पकवान है इसका नाम क्या है तो वो इस पकवान का नाम बताता है एवियल वो कहता है कि इस पकवान का नाम एवियल है और उसी समय से जो एवियल है ये केरल में बहुत ही लोग प्रिये हो जाता है और सभी लो प्रसीद हो गया है तो दोस्तों यह था इस चैप्टर का हिंदी एक्स्प्लेनिशन इस वीडियों बस इतना ही मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक हमारी चैनल पर बने रहिए और हमारे वीडियो को देखते रहिए तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद नमस्कार